Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. Welcome back to my channel the Hindu analysis classes. आप सभी का मेरी क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। I hope आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे से चल रही होगी, और अगर नहीं चल रही है तो एक बार आप खुद का सेल्फ असेसमेंट कीजिए और देखिए कहाँ पर आप लैग कर रहे हैं, क्योंकि खुद का सेल्फ असेसमेंट करना और खुद को टाइम टू टाइम चेक करना ये भी एक प्रिपरेशन का ही पार्ट है। सिर्फ पढ़ते जाना पढ़ते जाना ये एक अलग बात है, लेकिन खुद की परफॉर्मेंस भी चेक करना कि आपने उस स्टडी से, उस रिवीजन से आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आप अभी कितना दूर हैं अपने टारगेट से, ये एनालाइज करना, ये सब एक प्रिपरेशन का बहुत ज़रूरी पार्ट है। तो टाइम टू टाइम आप अपनी परफॉर्मेंस को चेक करते रहिए। इसी के साथ हम अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। So our first article is related to two main schemes. पर स्कीम्स को बताने से पहले मैं आपको कंटेक्स्ट बता देना चाहती हूँ। So the headline is uncertainty of a food scheme extension. जब लॉकडाउन एक्सटेंड किया गया था तब सेंट्रल गवर्नमेंट ने दो मेन फूड स्कीम्स को लॉन्च किया था जो अब 30 जून को एंड हो जाएंगी। ये स्कीम्स तो अब एंड हो जाएंगी, लेकिन जो कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट है वो तो लॉन्ग ड्यूरेशन तक रहने वाला है। तो ऐसे में ये स्कीम का एंड होना और भी मुसीबत पैदा कर देगा पुअर पीपल्स पर। अगर डेटा की देखें तो गवर्नमेंट के पास फ़िलहाल 80 मिलियन टन्स जो फूड ग्रेन्स है वो अभी भी बफर स्टॉक में अवेलेबल हैं। अब कर्नाटका के सीएम बी एस येदियुरप्पा का कहना ये है कि जो ये स्कीम है ये अभी और तीन महीने तक एक्सटेंड कर दी जानी चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। उन्होंने एक लेटर भी लिखा है union minister for food and public distribution को कि आप इस बारे में अपना uh, पक्ष रखें और आप इस बारे में थोड़ा सा सोचें कि ये स्कीम को तीन महीने और एक्सटेंड कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि हमें जो कोविड नाइन्टीन है उसके साथ अभी और भी लंबा समय बिताना है, तो ये अभी कोई सही टाइम नहीं है स्कीम को एंड करने का। अब ये जो दो स्कीम्स हैं, पहली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब लॉकडाउन एक्सटेंड किया था उस वक्त ये लॉन्च की थी। और दूसरी जो स्कीम है वो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने जब वो इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज लेकर आई थी बीस लाख करोड़ का, उस वक्त उन्होंने ये स्कीम अनाउंस की थी। तो हम एक एक करके दोनों स्कीम्स के बारे में थोड़ा थोड़ा जानते हैं। पहली जो स्कीम है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, इस स्कीम के तहत 80 करोड़ पुअर पीपल्स जो ल-, इंडिया का लगभग दो तिहाई पॉपुलेशन कवर करते हैं वो डायरेक्टली बेनिफिटेड होंगे। पाँच किलो राइस और वीट जो भी आप चाहें, आपको तीन महीने तक ये राशन जो है एकदम फ्री मिलेगा। आप किसी भी पीडीएफ शॉप से जाकर ये राशन खरीद सकते हैं और इसके अलावा आपको एक किलो दाल भी फ्री मिलेगी अगले तीन महीने तक। ये जो स्कीम है ये मार्च, मार्च से लेके जून तक वैलिड थी। अब ये तीस जून को जो स्कीम है वो एंड हो जाएगी।
ये जो स्कीम है, आपको पहले जो पाँच किलो राशन मिलता था उसके एडिशन में ये राशन मिलेगा। मतलब पाँच किलो राशन आपको जो पहले मिलता था वो तो मिलेगा ही, साथ ही साथ आपको ये अलग से पाँच किलो राइस या वीट जो भी चाहें और प्लस आपको एक किलो दाल ये एडिशन में मिलेगी, अलग से आप इसको ले सकते हैं। मतलब टोटल आपके पास दस किलो राशन मिलेगा महीने का। अब दूसरी जो स्कीम है जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन लेकर आई थी, वो मेनली फोकस करती है माइक्रो फूड एंटरप्राइज पर। इस स्कीम में माइक्रो फूड एंटरप्राइज को दस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए थे। अब ये माइक्रो फूड एंटरप्राइज क्या होते हैं? ये ऐसे एंटरप्राइज हैं, ऐसी कंपनियां हैं या छोटे-छोटे लघु उद्योग हैं, खाद्य लघु उद्योग जो डायरेक्टली फार्मर्स से सामान लेते हैं और सीधा रिटेलर को बेचते हैं। ये इनका इंटीग्रेशन होता है, इनका कनेक्शन होता है रिटेलर से। ये स्कीम बेनिफिट करेगी दो लाख एम एफ ईज़ को और इस स्कीम का मेन फोकस एरिया यही है कि माइक्रो फूड एंटरप्राइज की इनकम को कैसे इम्प्रूव किया जाए। तो हमने दोनों स्कीम्स के बारे में जाना और ये भी जाना कि कर्नाटका के सीएम ने अपना व्यू रखा है कि हमें और तीन महीनों के लिए ये स्कीम्स जो हैं वो एक्सटेंड कर देनी चाहिए। So our next news is top IITs and IIS slip in global rankings. QS World University Ranking 2020 की रिपोर्ट आ चुकी है। इस रिपोर्ट में ये बताया जाता है कि जितनी भी अलग-अलग कंट्रीज़ में प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको रैंकिंग दी जाती है कुछ पैरामीटर्स के ऊपर, और ये बताया जाता है इस रैंकिंग में कि कौन सी यूनिवर्सिटी इंटरनेशनली किस लेवल पर रिकॉग्नाइज हो रही है। देखने की बात यह है कि हमारे जो आई आई टीज़ और आई I S हैं वो पिछले साल के मुकाबले इस साल डाउनग्रेड हुए हैं रैंकिंग में। इंडिया का कहना ये है कि हमारी यूनिवर्सिटी की रैंकिंग डाउनग्रेड होने का रीज़न इंटरनेशनलाइजेशन है। हम इस पैरामीटर में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं, इसलिए हम हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो डाउनग्रेड हुई है रैंक में। जो QS World University Ranking है वो सिक्स ब्रॉड पैरामीटर्स पर कंडक्ट होती हैं, जैसे academic reputation, employers reputation, citation per faculty, faculty और student ratio, international faculty ratio और international student ratio. IIT Bombay जो पिछले साल 152nd पोजीशन होल्ड कर रही थी वो इस साल 20 रैंक नीचे और गिर गई है और अब इसकी रैंक 172nd हो गई है। आईआईटी दिल्ली जो पिछले साल इंडिया में सेकंड पोजीशन होल्ड कर रही थी उसको अब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने ओवरटेक कर लिया है। अब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है वो सेकंड पोजीशन पर आ गई है अकॉर्डिंग टू इंडिया। इसकी रैंक वन एटी फिफ्थ है। आईआईटी दिल्ली जो है वो और पिछले साल के मुकाबले 10 रैंक नीचे गिर गई है।
पिछले साल आईआईटी दिल्ली 183rd पोजीशन पे थी, जो कि अब 193rd रैंक पर हो गई है। वहीं आईआईटी मद्रास जो है वो टू सेवेंटी फिफ्थ पोजीशन पे हो गया है। ये सब इतना जानना ज़रूरी नहीं है, आपको इंडिया की टॉप थ्री इंस्टीट्यूट की रैंकिंग पता होनी चाहिए बस। आईआईटी बॉम्बे जो है वो वन फिफ्टी सेकेंड पोजीशन पे है, सेकंड नंबर पे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है वन एटी फिफ्थ पोजीशन होल्ड करते हुए, और थर्ड प्लेस पर है आईआईटी दिल्ली जिसकी रैंक 193 है। तो ये टॉप अगर आपको याद है तो भी आप आंसर राइटिंग में ये लिख सकते हैं या आपको बेनिफिटेड होगा। जो टॉप पोजीशन पे है वर्ल्ड वाइड वो पिछले साल की तरह ही इस साल भी अपनी रैंक बरकरार कर रखा है। ये अमेरिका की एक इंस्टीट्यूशन है Massachusetts Institution of Technology. Second position पे है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और थर्ड पोजीशन पे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो ये हमने पूरा क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के बारे में जाना और देखा कि अलग अलग रैंक्स पूरे ग्लोबल में और इंडिया में कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ ने होल्ड कर रखे हैं। तो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। So our next news is government to review if private banks taking part in MSME revival. Finance minister Nirmala Sitharaman ने अभी पीएसबीज के ऑफिशियल्स के साथ मिलकर एक मीटिंग कंडक्ट की है, जिसमें उन्होंने देखा है कि emergency credit line guarantee scheme और extending partial credit guarantee schemes जो बनाई गई है वो जो पीएसबीज हैं वो इनका यूज़ प्रॉपरली कर रहे हैं या नहीं, लोगों को सही से क्रेडिट प्रोवाइड कर रहे हैं या नहीं। तो देखा ये गया है कि जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं वो उन्होंने तो सैंक्शन करना स्टार्ट कर दिया है एमएसएमईज़ को ये क्रेडिट, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं, जो प्राइवेट ओन्ड बैंक्स हैं, उनका अभी पता नहीं चला है कि बैंक्स प्रॉपरली ये स्कीम को फॉलो कर रहे हैं या नहीं। अब जो इंडिया का सबसे लार्जेस्ट प्राइवेट लेंडर बैंक है एचडीएफसी, उसका शेयर जो देखा गया है इस इन दोनों स्कीम्स के तहत वो सिर्फ थर्टीन परसेंट देखा गया है, जबकि जो स्टेट का सबसे लार्जेस्ट लेंडर बैंक है गवर्नमेंट ओन्ड, उसका जो कंट्रीब्यूशन है वो ट्वेंटी थ्री परसेंट देखा गया है एमएसएमई लोन्स में। अब अगर प्राइवेट का सबसे लार्जेस्ट लेंडर जो है एचडीएफसी वो ही सिर्फ थर्टीन परसेंट ये सैंक्शन कर रहा है लोन्स को एमएसएमईज़ को, तो जो बाकी के इनसे नीचे के जो लेंडर्स बैंक हैं प्राइवेट ओन्ड वो तो बिल्कुल ही ना के बराबर कर रहे होंगे। तो इसी चीज़ को देखने के लिए ये मीटिंग कंडक्ट की गई थी फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। तो बैंक्स पर अभी इस रिव्यू का काम चल रहा है। अब हम जानते हैं emergency credit line guarantee scheme के बारे में।
जब फाइनेंस मिनिस्टर ने 20 लाख करोड़ का पैकेज लॉन्च किया था तब उसमें उन्होंने 3 लाख करोड़ जो है वो एमएसएमईज़ को फंडिंग के तौर पर प्रोवाइड करने के लिए भी बोला था। अब इस स्कीम के तहत जितने भी national credit guarantee trusted company limited हैं, जैसे पी एस बीज, एन बी एफ सीज या कोई भी प्राइवेट ओन्ड बैंक, वो सभी 100% गारंटी कवरेज प्रोवाइड करेंगे सभी एलिजिबल एम एस ईज़ को और जो भी इंटरेस्टेड मुद्रा बोरोवर्स हैं उनको। ये जो लोन है वो एम एस एम ईज़ को as a guarantee emergency credit line के तौर पर दिया जाएगा। एम एस एम ईज़ जो हैं वो इस लोन को 31 अक्टूबर तक कभी भी ले सकते हैं और जो टेन्योर है इस लोन को वो है 4 साल। आपको 4 साल के बाद जो अभी आपका आपने पैसा उधार लिया है, जो भी क्रेडिट लिया है, वो बैंक्स को आपको वापस रीपे करना होगा। जो इंटरेस्ट रेट है वो भी कुछ इस प्रकार है, 9.25% जो है वो बैंक्स और एफ आईज़ पर लगा हुआ है और जो 14% है वो एन बी एफ सीज़ पर इंटरेस्ट रेट लगा हुआ है। अब मुद्रा लोन योजना भी गवर्नमेंट ने चलाई थी काफ़ी साल पहले। ये जो लोन स्कीम है वो 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे कि आप देख सकते हैं, जो भी एम एस एम ईज़ 15,000 से नीचे या 15,000 तक का लोन लेते हैं वो वो शिशु की कैटेगरी में आ जाते हैं और जो एम एस एम ईज़ 50,000 से 5 लाख का लोन लेते हैं वो किशोर की कैटेगरी में आ जाते हैं और जो 5 लाख से 10 लाख का लोन लेते हैं वो तरुण की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो गवर्नमेंट ने ये कैटेगरी डिवाइड कर रखी है एम एस एम ईज़ के लिए कि आपको कितना से कितना लोन लेना है तो आपको कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। इन हर कैटेगरी में अलग-अलग इंटरेस्ट रेट लगा हुआ है। तो ये हमने पूरा पढ़ा emergency credit line guarantee scheme के बारे में और जाना क्या है मुद्रा लोन और कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, शिशु, किशोर और तरुण। So that is all for today. If my videos are helping you then please share it and subscribe my channel. अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें और अगर नहीं पसंद आती हैं तो डिसलाइक करने का भी पूरा हक है। आपके कोई भी डाउट या क्वेश्चन है तो आप उनको कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको आंसर करूँगी। क्लास की पीडीएफ आपको मेरे telegram चैनल पर अवेलेबल हो जाएगी। आप telegram चैनल पर at the rate UPSC with Sonal डालकर भी मेरा telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपको डायरेक्ट लिंक भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां जाकर भी डायरेक्टली मेरा चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.